Hello everyone, very good morning to all of you. दिन की शुरुआत करेंगे 10 अगस्त 2022 के इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS के साथ। हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए अंत तक ध्यान से देखिएगा। पीडीएफ का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप आंसर की के साथ पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। और ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो आप मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर दिया हुआ है। आज का वीडियो शुरू करने से पहले बात करेंगे कल के क्वेश्चन की। कल मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि जीका वायरस जो है ये कौन से मच्छर की वजह से आपके बॉडी में पहुंचता है। तो जीका वायरस का वाहक होता है एक मच्छर और इसे बोलते हैं एडीज मच्छर। क्या बोलते हैं? Aedes mosquito. तो जिन स्टूडेंट ने भी एडीज मॉस्किटो आंसर किया है उन सभी का आंसर सही है। अब चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश का ये कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जिसका अभी हाल ही में नाम बदलकर doctor B R Ambedkar Konaseema district कर दिया गया है? तो आंध्र प्रदेश सरकार ने कोनसीमा नाम का जो डिस्ट्रिक्ट था इसका नाम बदलकर doctor B R Ambedkar Konaseema district कर दिया है। मतलब नाम के आगे डॉक्टर बी आर अंबेडकर लगा दिया है। आप लोग एक चीज और ध्यान रखिएगा, अप्रैल के महीने में आंध्र प्रदेश सरकार ने आंध्र प्रदेश के अंदर जो तेरह डिस्ट्रिक्ट हुआ करते थे सबको बाइफरकेट कर दिया था और तेरह गुणे दो मतलब टोटल छब्बीस डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश के अंदर बना दिए गए। तो अप्रैल तक आंध्र प्रदेश के अंदर तेरह डिस्ट्रिक्ट थे, इस टाइम पर छब्बीस डिस्ट्रिक्ट है आंध्र प्रदेश में। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछ सकता है कि अभी हाल ही में कौन से राज्य में तेरह नए डिस्ट्रिक्ट बने थे, तो ये भी आंध्र प्रदेश ही है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ये कौन से दलाई लामा है जिनको highest civilian honour D Pael Arengam Dustan से सम्मानित किया गया है? तो आरेंगम डस्टन जो है ये एक तरीके से Ladakh autonomous hill development council के द्वारा दिया जाने वाला हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। तो ये सम्मान इस टाइम पर चौदहवें दलाई लामा जो है उनको दिया गया है। चौदहवें दलाई लामा को यह सम्मान इसलिए दिया गया है कि ये तिब्बतियन स्पिरिचुअल लीडर हैं और इन्होंने ह्यूमैनिटी के क्षेत्र में जो उत्कृष्ट कार्य किया है जिसके लिए इनको सम्मानित किया गया है। इनकी उम्र इस साल सत्तासी की हो गई है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ये कौन है जिनको मिस इंडिया यूएसए 2022 क्राउन से सम्मानित किया गया है? तो ये अपने आप में एक अवार्ड है। मिस इंडिया यूएसए का मतलब यहाँ पर यह है कि भारत के बाहर जो भारतीय मूल के लोग होते हैं उनके लिए हर साल ये अवार्ड या आप बोल सकते हो ब्यूटी कॉन्टेस्ट शो ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसमें इस साल मिस इंडिया यूएसए 2022 जीता है। इनका नाम है आर्य वालवेकर। क्या नाम है? आर्य वालवेकर। ये भारतीय मूल की अमरीकी हैं और अमेरिका के वर्जीनिया में रहती हैं। इस बार जो ब्यूटी कॉन्टेस्ट हुआ है ये न्यू जर्सी में हुआ है। कहाँ पर? New Jersey. इसके बाद अगर बात करी जाए फर्स्ट पे तो आर्य वर्लेकर रही हैं, सेकंड नंबर पे सौम्या शर्मा रही हैं और तीसरे नंबर पे रही हैं संजना चेकुरी। इसमें आप एक चीज और ध्यान रखना, इस कॉन्टेस्ट में टोटल चौहत्तर लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। ओके, और ये तीन कॉन्टेस्ट थे। एक तो मिस इंडिया यूएसए का कॉन्टेस्ट जिसे आर्य वालवेकर ने जीता है। दूसरा कॉन्टेस्ट था मिसेस इंडिया यूएसए। तो मिसेस कॉन्टेस्ट में यहां पर मैं नाम लिख देता हूं, इसको जीता है अक्षी जैन ने। किसने? अक्षी जैन। और जो तीसरा इसमें कॉन्टेस्ट था यह था मिस टीन का। किसका? मिस टीन का कॉन्टेस्ट था, मिस टीन इंडिया यूएसए। तो ये रही तन्वी ग्रोवर। क्या नाम है? तन्वी ग्रोवर। तो आप जहां पर भी नोट्स बनाएं तीनों के नाम लिखिएगा, आर्य वालवेकर का, अक्षी जैन और तन्वी ग्रोवर। अगला क्वेश्चन है, international day of the world's indigenous people अभी हाल ही में कौन से दिन मनाया गया? यह दिवस पूरे दुनिया भर में स्वदेशी लोगों को याद करने के लिए मनाया जाता है और यह मनाया गया 9 अगस्त को। कल के दिन यह दिवस मनाया गया। इस बार 2022 की थीम रही the role of indigenous womens in the preservation of transmission of traditional knowledge. Ultimately कहने का मतलब यह है कि आप किसी भी जगह पर जाते हो तो वहां पर तब आपको वैल्यू पता लगती है कि इंडिजिनस लोगों की वैल्यू क्या है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए आप इजिप्ट घूमने जाते हो, तो इजिप्ट में अगर वहां के इंडिजिनस लोग ही नहीं रहेंगे तो आपको पिरामिड की बेसिक नॉलेज नहीं मिल पाएगी। जैसे कि मान लो आप कल को अमेरिका में जाते हो, नॉर्थ अमेरिका में, तो वहां का जो कल्चर है जब तक वहां के इंडिजिनस लोग नहीं होंगे तब तक वो आपको नहीं बता पाएंगे। इसी तरीके से हमारे भारत में अगर कोई आता है तो मूलतः जो मूल निवासी हैं भारत के वो अगर नहीं होंगे तो भारत की संस्कृति के बारे में कौन बताएगा। तो ये दिवस इंडिजिनस पीपल की इंपॉर्टेंस के बारे में बताता है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में ये कौन सी संस्था है जिसके द्वारा स्पंदन स्फूर्ति फाइनेंशियल लिमिटेड, जो कि एक नॉन फाइनेंशियल कंपनी है या फिर आप बोल सकते हो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है, जिसके ऊपर 2.33 करोड़ की पेनाल्टी अभी हाल ही में लगाई गई है। तो करीब ढाई करोड़ की पेनाल्टी आरबीआई के द्वारा लगाई गई है स्पंदन स्फूर्ति फाइनेंशियल लिमिटेड के ऊपर। ये पेनाल्टी आरबीआई ने इसलिए लगाई है कि इन्होंने आरबीआई के क्रेडिट गाइडलाइंस का वायलेशन किया है, इस वजह से ये भुगतान अब इनको करना होगा। और ये जो स्पंदन स्फूर्ति है ये हैदराबाद की एक कंपनी है। आरबीआई की स्थापना 1935 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। इसका राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ था और आरबीआई के गवर्नर हैं इस टाइम पे शक्तिकांत दास। ये आरबीआई के 25वें गवर्नर हैं। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में 2022 की SAFF under 20 championship trophy किसके द्वारा जीती गई है? यहाँ पर एसएएफएफ का मतलब है साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन। तो 2022 का South Asian football federation under 20 championship जीता है भारत ने। भारत ने फाइनल में बांग्लादेश को हराया। इस बार SAFF under 20 championship का चौथा संस्करण आयोजित किया गया था। एसएएफएफ की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में करी गई थी, 1997 में ढाका में। कहां पर? ढाका में। और एसएएफएफ के इस टाइम पे प्रेसिडेंट हैं काजी सलाउद्दीन। क्या नाम है? काजी सलाउद्दीन।
और इसी इवेंट में इस बार S A F F under twenty championship में टॉप स्कोरर रहे हैं गुरकीरत सिंह। ये भी आपको ध्यान रखना है, गुरकीरत सिंह। इन्होंने इस चैंपियनशिप में टोटल आठ गोल किए हैं, तो सबसे ज्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी गुरकीरत सिंह रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संस्करण Indo US joint special forces exercise Vajra Prahar 2022 का अभी हाल ही में लॉन्च किया गया? तो भारत और अमेरिका के बीच में ज्वाइंट स्पेशल फोर्सेस एक्सरसाइज ये होती रहती है और हर साल ये एक्सरसाइज होती है और इसका नाम है वज्र प्रहार। तो इस बार इसका कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? तेरहवां संस्करण इसका आयोजित किया जा रहा है। इस बार इसका वेन्यू है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर? तो इस जगह का नाम है बकलो। क्या नाम है? बकलो। और ये जो एक्सरसाइज है ये भारत और अमेरिका के बीच में अल्टरनेटिवली ऑर्गेनाइज होती रहती है। मतलब लास्ट टाइम जो इसका बारहवां संस्करण था, जो ट्वेल्थ एडिशन था, वो अमेरिका में हुआ था, वॉशिंगटन में, अक्टूबर 2021 में। तो इस बार 22 का संस्करण कहाँ पर हो रहा है? भारत में हो रहा है, हिमाचल प्रदेश में। दोनों देशों की स्पेशल फोर्सेज यहाँ पर हिस्सा लेती हैं। जैसे आप देख सकते हो ये इंडियन स्पेशल फोर्सेस के जवान हैं और ये अमरीकी स्पेशल फोर्सेस के जवान हैं। दोनों यहाँ पर हिस्सा लेते हैं और काउंटर टेररिज्म के लिए ये एक्सरसाइज कंडक्ट करी जाती है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में इनमें से किसके द्वारा हिम ड्रोन एथॉन नाम का प्रोग्राम लॉन्च किया गया है? इसको इंडियन आर्मी के द्वारा लॉन्च किया गया है। भारतीय सेना ने हिम ड्रोन एथॉन नाम का ये प्रोग्राम इसलिए लॉन्च किया है कि इसमें भारतीय सेना के साथ ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया काम करेगी। भारतीय सेना ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया को अपनी रिक्वायरमेंट बताएंगे और ड्रोन फेडरेशन ऑफ इंडिया भारतीय सेना के लिए इस तरीके के ड्रोन्स डिजाइन करेंगे जो कि फ्रंट लाइन पे इंडियन आर्मी के कई तरीके से कार्य में आएंगे। जैसे कि ऑटोनॉमस सर्विलांस सिस्टम के लिए भी ड्रोन्स बनाए जाएंगे, सर्च एंड रेस्क्यू के लिए अलग से ड्रोन्स डिजाइन किए जाएंगे, हैवी लिफ्ट लॉजिस्टिक ड्रोन्स भी इसमें बनाए जाएंगे और इसमें इंडियन आर्मी को ऐसे ड्रोन्स की भी ज़रूरत है जो कि नैनो टेक्नोलॉजी और माइक्रो ड्रोन होंगे। और इसके अलावा चाहे वो चाइना फ्रंट हो चाहे पाकिस्तान फ्रंट हो, हिमालयन रेंजेस के ऊपर कार्य करने वाले ये सारे ड्रोन होने चाहिए। मतलब हायर एल्टीट्यूड में ये सारे ड्रोन्स काम करने चाहिए, ये इनकी खास बात है। इसी वजह से इसका नाम हिम ड्रोन एथॉन रखा गया है। और इंडियन आर्मी के चीफ इस टाइम पे हैं मनोज पांडे। अप्रैल के महीने में ये आर्मी चीफ बने थे और ये पहले ऐसे इंजीनियर हैं जो कि आर्मी चीफ की पोस्ट पर हैं। भारतीय वायुसेना के इस टाइम पे चीफ हैं वी आर चौधरी, विवेक राम चौधरी। और भारतीय नौसेना के इस टाइम पे चीफ हैं आर हरि कुमार। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में डिफेंस एक्सपो का बारहवां संस्करण कौन से शहर में आयोजित किया जाने वाला है? तो डिफेंस एक्सपो इस बार आयोजित किया जाने वाला है गुजरात के गांधीनगर में।
डिफेंस एक्सपो की खास बात यह है कि ये एक तरीके की प्रदर्शनी होती है, एग्जीबिशन होती है, जिसमें हमारे डिफेंस के चाहे आर्मी इक्विपमेंट हो, चाहे नेवल इक्विपमेंट हो और चाहे होमलैंड सिक्योरिटी सिस्टम्स हो, इन सभी को प्रदर्शनी के रूप में रखा जाता है। और दुनिया भर के डिफेंस इन्वेस्टर्स यहाँ पर हिस्सा लेते हैं, दुनिया भर के डिफेंस यूनिट्स यहाँ पर हिस्सा लेती हैं और यहीं पर डील भी होती है। जैसे कि मान लीजिए कोई देश यहाँ पर आता है और इस प्रदर्शनी में हिस्सा लेता है, उन्हें अगर मान लीजिए हमारी कोई भी इंडिजिनस टारपीडो पसंद आ जाती है तो उस टॉर्पीडो को परचेस करने के लिए डील यहीं पर हो जाती है। एग्जाम्पल के तौर पर अभी कुछ टाइम पहले आपने देखा है कि फिलीपींस ने हमसे ब्रह्मोस मिसाइल खरीदी है। ओके, तो डिफेंस एक्सपो कहीं ना कहीं दुनिया भर में एक्सप्लोर करने के लिए अपने डिफेंस इक्विपमेंट्स को डिफेंस प्रदर्शनी काइंड ऑफ लगाई जाती है। एक और फैक्ट, साल 2014 तक डिफेंस एग्जीबिशन नई दिल्ली के अंदर लगाई जाती थी, लेकिन 2014 के बाद से ये भारत के डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस पर लगाई जाती है। हर दो साल में डिफेंस एक्सपो लगाई जाती है। 2014 के बाद 2016 में इसको गोवा में लगाया गया था। उसके बाद 2018 में डिफेंस एक्सपो लगी थी चेन्नई में। 2020 की जो डिफेंस एक्सपो है ये लखनऊ में आयोजित करी गई थी और इस बार 2022 की करी जा रही है गांधीनगर में। इस बार की डिफेंस एक्सपो की थीम है पाथ टू प्राइड। क्या नाम है? Path to pride. ये कब से कब तक होगी? तो ये 8 अक्टूबर से इस बार 22 अक्टूबर तक आयोजित करी जाएगी गांधीनगर में। जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं इनका नाम है गुस्तावो पेत्रो। अभी हाल ही में ये कौन से देश के पहले लेफ्टिस्ट प्रेसिडेंट बने हैं? तो पेत्रो अभी हाल ही में नए प्रेसिडेंट बने हैं कोलंबिया के। कोलंबिया एक साउथ अमरीकी देश है और इसकी कैपिटल है बोगोटा। क्या बोलते हैं इसको? बोगोटा। और इन्होंने राष्ट्रपति बनते ही अनाउंस किया है कि आगे आने वाले टाइम में ये ऑयल एक्सप्लोरेशन के लिए कोई भी नया लाइसेंस नहीं देंगे। मतलब तेल के जो डीलर्स हैं तो डीलरशिप में तेल के लिए कोई भी नया लाइसेंस जारी नहीं करेंगे। और जो कोलंबिया है यहाँ पर करेंसी कौन सी चलती है? इसको बोलते हैं पीसो। क्या बोलते हैं? पीसो। पेरू की कैपिटल है लीमा, चिली की कैपिटल सैंटियागो और बोलीविया की कैपिटल सुक्रे। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे तो मैंने आपको कॉमनवेल्थ गेम्स का पूरा वीडियो कल दे दिया है, लेकिन ये क्वेश्चन उससे हट के है। Who has become first Indian to win gold in triple jump at Commonwealth Game? इस बार के कॉमनवेल्थ गेम 2022 में ट्रिपल जंप में भारत के लिए गोल्ड लाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो जो आपको पिक्चर में दिख रहे हैं ये हैं एल्दोस पाउल। ये केरल के खिलाड़ी हैं और इन्होंने कीर्तिमान स्थापित कर दिया है गोल्ड लाकर। अभी तक कोई भी ऐसा भारतीय नहीं था जो कि ट्रिपल जंप में भारत के लिए गोल्ड लाया हो कॉमनवेल्थ में, तो नाम ध्यान रखिएगा। और इन्होंने कितनी जंप क्लियर करी है? 17.03 मीटर, मायने रखता है। कॉमनवेल्थ गेम 28 जुलाई को शुरू हुए थे और परसों के दिन इनका समापन हुआ है 8 अगस्त को। इस बार के कॉमनवेल्थ बर्मिंघम में हुए हैं।
अगला क्वेश्चन है, आरबीआई ने अभी हाल ही में कौन से बैंक के ऊपर 32 लाख रुपए का जुर्माना लगाया है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इंडियन बैंक को फटका दिया है 32 लाख रुपए का। इंडियन बैंक के ऊपर यह जुर्माना इसलिए लगाया गया है कि इन्होंने डायरेक्शंस एंड क्लासिफिकेशंस को ब्रीच किया है आरबीआई की। आरबीआई के द्वारा जो गाइडलाइन थी उनको इन्होंने वायलेट किया है, जिसके लिए 32 लाख रुपए का जुर्माना इनके ऊपर लगाया गया है। इसके अलावा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 82 लाख रुपए का भी जुर्माना लगाया है। कितने का? 82 लाख का। ये किसके ऊपर लगाया है? तो ध्यान रखिएगा, ये जुपिटर कैपिटल के ऊपर लगाया गया जुर्माना है। इनके ऊपर ये जुर्माना इसलिए लगाया है कि आरबीआई ने लोन से जुड़ी हुई डिटेल्स मांगी थी, ये डिटेल ये नहीं दे पाए, जिसकी वजह से इनके ऊपर जुर्माना लगाया। जुपिटर कैपिटल बेंगलोर बेस्ड एक फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन है। आरबीआई की स्थापना 1935 में करी गई थी, हेडक्वार्टर है मुंबई और गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। इंडियन बैंक की अगर बात करें तो इसकी स्थापना 1907 में करी गई थी, हेडक्वार्टर है इसका चेन्नई और इंडियन बैंक के सीईओ हैं इस टाइम पे शांतिलाल जैन। क्या नाम है? शांतिलाल जैन। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसने अपने राज्य के अंदर बुनकरों के लिए नेथन्ना कू बीमा योजना शुरू करी है? तो नेथन्ना कू नाम की जो बीमा योजना है इसको अभी शुरू किया गया है तेलंगाना में चंद्रशेखर राव की सरकार के द्वारा। इस योजना के अंतर्गत तेलंगाना सरकार बोलती है कि जितने भी बुनकर हैं उनकी या तो नेचुरल डेथ हुई या फिर एक्सीडेंटल डेथ होती है, दोनों ही केसेस में सरकार की तरफ से 5 लाख रुपए की वित्तीय सहायता उसके नॉमिनी को दी जाएगी। और इसके लिए तेलंगाना सरकार ने एलआईसी के साथ पैक्ट साइन किया है। साथ में इस योजना के अंतर्गत तेलंगाना सरकार ये एश्योर करती है कि मृत्यु के 10 दिन के भीतर उस व्यक्ति को पैसा मिल जाएगा। ध्यान रखिएगा, एलआईसी ने इस साल अपना आईपीओ लॉन्च किया था। आईपीओ के अंतर्गत एलआईसी ने कितने परसेंट स्टेक मार्केट में बेचे हैं? तो ध्यान रखिएगा, पहले एलआईसी ने फैसला लिया था 5% आईपीओ ये लॉन्च करेंगे, फिर केवल इन्होंने 3% ही फाइनली लॉन्च किया है। एलआईसी के चेयरपर्सन है एमआर कुमार। एलआईसी की स्थापना 1956 में करी गई थी, हेडक्वार्टर है मुंबई। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में बीसीसीआई मैचेस के लिए पेटीएम को ऑफिशियल पार्टनर से रिप्लेस कर दिया गया, मतलब टाइटल स्पॉन्सर बीसीसीआई मैचेस का अभी तक पेटीएम हुआ करता था, इसको रिप्लेस कर दिया है किस कंपनी ने? तो अब से मास्टर कार्ड हुआ करेगा टाइटल स्पॉन्सर बीसीसीआई का। पेटीएम का कॉन्ट्रैक्ट 2023 तक है, 2023 में अगले साल ये कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा है, उसके बाद से मास्टर कार्ड बीसीसीआई को टाइटली स्पॉन्सर करेगा, मतलब मेनली। और पेटीएम को जो स्पॉन्सरशिप दी गई थी ये 2015 में दी गई थी, पूरे 8 साल का कॉन्ट्रैक्ट था। हालांकि ये कॉन्ट्रैक्ट पहले 5 साल का था, इसको बढ़ाया गया फिर 3 साल तक। और मास्टर कार्ड एक अमेरिकी कंपनी है जिसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क। ये भी एक financial payment gateway aggregator company है। पेटीएम की स्थापना 2010 में करी गई थी, इसका हेडक्वार्टर है नोएडा और इसके सीईओ हैं विजय शेखर शर्मा। क्या नाम है? विजय शेखर शर्मा, यही इसके फाउंडर भी हैं। बीसीसीआई की स्थापना 1928 में करी गई थी, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई, इसके प्रेसिडेंट हैं सौरभ गांगुली और इसके सेक्रेटरी हैं जय शाह। क्या नाम है? जय शाह।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में 9 अगस्त को, मतलब कल के दिन, one nation one ration card योजना जो है भारत सरकार की, इसने कितने साल पूरे कर लिए हैं? इस योजना ने 3 साल अपने पूरे कर लिए हैं। इस योजना को 9 अगस्त 2019 में लॉन्च किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, तो अभी 2022 में पूरे 3 साल हो गए हैं इस योजना के। आसाम इस योजना को ज्वाइन करने वाला आखिरी राज्य है, यह चीज़ ध्यान रखना। आसाम ने इस योजना को अभी जून 2022 में ही ज्वाइन किया है। One nation one ration card योजना का मतलब यह है कि अभी तक इस योजना से पहले क्या होता था कि जैसे मान लीजिए आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं और आप महाराष्ट्र में कार्य करने जाते हैं, तो आप महाराष्ट्र में जाकर यूपी के राशन कार्ड से राशन नहीं ले सकते थे। या मान लीजिए आप गुजरात के रहने वाले हैं और आप काम करने जाते हैं उड़ीसा, तो आप यहाँ पर उड़ीसा में गुजरात के राशन कार्ड से राशन नहीं ले सकते। कोविड पेंडेमिक में इसका बहुत बड़ा नुकसान देखने को मिला। जब कोविड पेंडेमिक हुआ तो लोग एक राज्य से दूसरे राज्य नहीं जा पाए। अब इस केस में उन्हें अनाज भी मिलना मुश्किल हो गया। इन सारी चीज़ों को देखते हुए कोविड पेंडेमिक के दौरान 2019 में भारत सरकार ने फैसला लिया कि अब से वन नेशन वन रेशन योजना लॉन्च करेंगे, जिसमें आपका राशन कार्ड ऐसा बनेगा कि आप किसी भी राज्य में हो, हर एक राज्य में आपको अनाज मिल जाएगा बड़ी ही आसानी से, उसी तरीके से। ये तो बात हो गई आज के क्वेश्चन की। आज का दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है कि आज है 10 तारीख और आज से मैं नया बैच स्टार्ट कर रहा हूँ Static GK का। बहुत ही ताबड़तोड़ बैच है। आप किसी भी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, Static GK का वेटेज लगातार बढ़ रहा है, तो आप इस कोर्स का फायदा ले सकते हो। हिंदी और अंग्रेजी दोनों की आपको अलग-अलग यहाँ पर PDF मिलेंगी। इस टाइम पर एक बेहतरीन ऑफर भी चल रहा है, 1, 2 या फिर 20-30% नहीं, सीधे-सीधे 41% तक का आपका पैसा बच रहा है। अगर आप वरुण ट्रिपल सेवन कोड लगाते हैं तो 12 अगस्त तक ये ऑफर है। एक तो इस टाइम पर प्राइस कम हो गए हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, हर एक सब्सक्रिप्शन पे एक्स्ट्रा 6 महीने का आपको सब्सक्रिप्शन मिल रहा है। जैसे मान लीजिए आप 1 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपका 1.5 साल का हो जाएगा बाय डिफॉल्ट वो सब्सक्रिप्शन, 2 साल का लेते हैं तो 2.5 साल का हो जाएगा। तो अगर टोटल बेनिफिट को मिला दें तो 41% आपका सीधा सीधा पैसा इस टाइम पे बच रहा है, और एक्स्ट्रा 10% तो वो तो है ही है एवरग्रीन। तो वरुण ट्रिपल सेवन कोड लगाइए और इस टाइम पर कोई भी सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हो। UPSC, SSC, bank, railway, IIT, JEE, कोई भी सब्सक्रिप्शन। और आज इस बैच को जरूर ज्वाइन करिए, 12 बजे से ये बैच स्टार्ट है आज। इसके अलावा आज का मेरा आपसे क्वेश्चन है, आपको बताना है 1924 में इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे? जरा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। Thank you everyone, take care, have a nice day. आपका दिन मंगलमय हो।